दरभंगा सहर से बाड का पानी सहर से बाहर निकले इसके लिए दरभंगा नगर निगम के द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है इसी क्रम में पोकलेंड मसीन से सारा मोहन के पास जो जहां पहले डंपिंग ग्राउंड था वहां नाला बना कर सहर से पानी सहर से बाहर न आपन हई साफाई करनीнем वेए उसी क्षोटे से नहर नहर में यह люди का एगरा किया है कि लोग कुछ कोड़ दिया है हम जब यहां से मखाना निकालेंगे तो आप नाले की सफाय कर लेंगे वैसे सारा मुहनपूर से लेकर कंगवा गुमती तक लोग नाले को अतिक्रमित किये हुए है करीब 40-50 फीट नाला है अब देखना यहा है कि जिस प्रकार से नगर निगम कार्ज कर रही है अतिक्रमन हटता है तो सहर से जल निकासी होगी ही अब देखना यहा है कि समस्या का समाधान किस अस्तर से होगी किसान ने क्या कहा सुनिए दर्भंगादर सन्यू से मनोज जा करीब आद भी हम बर्यें जाएंगे सर उस पर किसका जगा है यह जो परसी सर पर्ड़ परता है पर इसे कि अपना है मनोज क्या चाहते हैं उसंचा है अजे लिए हुए है तक यह निकल जाता है मकाना अखार से निकले गाइस मेंदा के बाद यही कि हम लोग गरीब आद भी है यही दुआ मांगेंगे कि आप से इस सबर के क्या मांगेंगा क्या नाम है आपका संभुस्तानि कितने दिनों से करते हैं कारवरुस्ता है और यह वाली करते हैं कब से कब और अब देख रहे हैं कि यह टंपिंग ग्राउंड है यहाँ पहले दरभंगा नगरिंगम कछचरा गिरहा जा रहा था लिकिन आप यहां कछचरा नहीं किरता है सहर से पानी निकलने के लिए यहां नालों की सफाय की जा रही है पोक लेंड मसीन के द्वारा जिस प्रकार से इस बार नगर निंगम सक्रिय लग रहा है कि बाड में जो जल जमाब की समस्या होती है लोगों को नहीं जूजना परेगा आप देख रहे हैं कि यह सहर से निकलने का मुख्य मारग है पानी का वाड नमर एक दो तीन चार पांच छो और साथ इन वाडो का पानी अगर इसको ठीक से साफ कर दिया गया तो पानी यहां से निकासी हो जागा और बरसात में जल जमाब की समस्या होती है उससे लोगों को नहीं जूजना परेगा जिस प्रकार से नगर निंगम सक्रिय है लगता है कि इस प